Good night good night. ये लगभग साढ़े नौ बजे का टाइम क्या है, ये तो लगभग गुड नाइट, कैसे हैं आप सभी? तो ये लगभग ग्यारह बजे का टाइम है और आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं ग्यारह बजे तक जाग रही हूँ। जी हाँ, आ, मेरी हैबिट है ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे तक सोने की, शुरू से मेरी आदत है। और मेरे ससुराल में मेरे सास ससुर लोग, पहले मैं गाँव में थी ना तो बहुत जल्दी सो जाते थे वो लोग, तो आठ बजे ही खाना खा के सो जाते थे पहले भी। और मैं गाँव में थी तब भी मेरी आदत थी, हैबिट थी, साढ़े दस ग्यारह के पहले नहीं सोती थी। और बच्चे भी उस समय छोटे थे तो ज़िम्मेदारियाँ उस समय बहुत ज़्यादा थी। और वही हैबिट यहाँ भी मेरे सास ससुर की है। और मेरे हस्बैंड भी खाना खा लेते हैं नौ, मतलब वो जब भी खाना खाएंगे नौ बजे चाहे दस बजे चाहे साढ़े आठ हो, वो सो जाते हैं। और जैसा कि मेरे बच्चे इस समय दोनों बाहर हैं, मैं ही अकेले हूँ, तो इतने बड़े घर में मैं अकेले भूत की तरह साढ़े ग्यारह बजे तक जागती रहती हूँ, क्योंकि मेरी हैबिट है। तो इस वजह से मैं कुछ ना कुछ अपना, जैसे यूट्यूब में अपनी वीडियो जो है कुछ अपलोड करना होता है तो उसको करती हूँ, या किसी की वीडियो देखती हूँ, मतलब कुछ अपने लिए यही टाइम होता है जो अपने लिए मैं समय निकालती हूँ, क्योंकि मेरी हैबिट नहीं है इतनी जल्दी सो जाने की। और सब लोग सो जाते हैं, मैं टीवी खोलती हूँ, थोड़ी देर टीवी देखती हूँ, उसके बाद फिर अपना बिज़ी रहती हूँ। और देखिए अभी बारिश हो रही है, हम लोगों के यहाँ बारिश की आवाज़ सुनाई दे रही है। तो जी हाँ, मैं इसलिए थोड़ा सा इतनी रात में वीडियो अपलोड कर रही हूँ, क्यों? क्योंकि आ, सच में मैंने कई बार कोशिश किया अपना वेट वज़न कम करने के लिए। वैसे मेरा वेट बहुत ज़्यादा नहीं है, बहुत सी लेडीज़ों के वेट जो है अस्सी किलो होता है, नब्बे किलो होता है, लेकिन मेरा इतना ज़्यादा नहीं है। किसी का एटी फाइव होता है, इतना वेट नहीं है। आप लोग देख रहे होंगे ना मेरी ये शरीर जो या मेरी शरीर ये कुछ स्वेलिंग भी है, मतलब बादी की शरीर है। और मुझे थायराइड भी है, तो थायराइड में वैसे भी कुछ शरीर थोड़ी सी फैट होती है, क्योंकि थायराइड दो तरीके से होता है, एक हाइपोथायराइड होता है, एक हाइपर होता है। तो हाइपर शरीर को सुखाती है, एक हाइपोथायराइडिज्म होता है जो शरीर को सुजाती है। तो मुझे वही वाली है। ऐसा नहीं है कि मैं कुछ करती नहीं हूँ, मैं हमेशा कुछ ना कुछ करती रहती हूँ। कभी कभी स्किप, कभी कोई ऐसा मतलब जैसे कोई गेस्ट आ गया या कोई मतलब कोई प्रॉब्लम आ गई, कोई पीर जैसे हर लेडीज़ों को महीने में जैसे दिक्कत होती है, जैसे पीरियड आ गया, तो इस मौके पर मैं कोई एक्सरसाइज, कोई टहलना, योगा कुछ भी नहीं करती हूँ जो है। तो मैंने कई बार इंटरमीडिएट फास्टिंग करना भी सोचा, तो लेकिन उसमें भी मैं सक्सेस नहीं हो पाई, क्योंकि मेरी प्रॉब्लम ये है कि रात के समय जैसे मैं कोई खाना नहीं खाऊंगी तो मुझे मॉर्निंग में मैं मतलब फ्रेश नहीं हो पाऊँगी।
जैसा कि मेरे गाल ब्लेडर नहीं है, मेरे गाल ब्लेडर में पथरी हो गई थी तो वो काफ़ी साल हो गया, वो मेरा निकल चुका है। तो मुझे आ, मतलब तेल वाली चीज़ें, मसाले वाली चीज़ें मुझे डाइजेस्ट नहीं होती है। लेकिन क्या करें, कभी-कभी खाने का मन करता ही है और बहुत ज़्यादा जो मतलब हैवी खाना होता है वो डाइजेस्ट नहीं हो पाता है। जबकि मेरे घर में लोग बोलेंगे नहीं ऐसा है वैसा है, लेकिन क्या है ना, शरीर में जो चीज़ मतलब अगर सूट नहीं करता है तो शरीर तुरंत उसको बता देती है कि हमारी बॉडी में ये चीज़ सूट नहीं करता है। तो जैसे इस समय बाजरे उजरे की रोटी बनती है तो बाजरे की रोटी मुझे बहुत पसंद है, पर क्या है ना, मुझे डाइजेस्ट नहीं हो पाता है। खाने को खा लूँगी लेकिन डाइजेस्ट नहीं हो पाएगा। तो अभी मैंने बीच में आ, मैं टहलना भी शुरू कर दी थी, मॉर्निंग में जा रही थी, लेकिन इधर थोड़ा सा मौसम गड़बड़ हो गया है तो जिसके वजह से मैं मॉर्निंग वॉक इस समय नहीं कर पा रही हूँ, नहीं जा रही हूँ। और ठंडी भी बहुत ज़्यादा है, तो मैं शाम के समय मेरे नज़दीक एक पार्क है तो मैं वहीं चली जाती हूँ, टहल लेती हूँ। तो अभी मैं कुछ सोच रही हूँ इस समय, जैसे कि आ, मेरा अभी आ, कुछ महीने पहले मेरा वेट सेवेंटी सेवन था। आ, मतलब एक्चुअली में मेरा वेट बहुत ज़्यादा बढ़ता नहीं है, सेवेंटी नाइन रहेगा, सेवेंटी नाइन के पार मेरा वेट कभी नहीं गया, इतने में ही रहता है, क्योंकि मैं बैठने वाली लेडीज़ नहीं हूँ, कुछ ना कुछ मैं घर में करती रहती हूँ। जैसे घर के जो काम है वो तो मैं करती ही हूँ, और पहले मैं बर्तन झाड़ू पोछा भी करती थी, लेकिन जैसा कि मैंने बताया कि मुझे पाँच साल से मुझे अर्थराइटिस हो गया है, तो मेरे को बहुत प्रॉब्लम रहती थी, उंगली वगैरह मेरी स्टिफनेस हो जाती थी, मैं कोई काम नहीं कर पाती थी, क्योंकि ठंडी में बर्तन मांजना, झाड़ू पोछा करना, सारा पानी वाला काम, तो मुझे काफ़ी प्रॉब्लम होती थी। तो जो मुझे दिक्कत हो जाती थी तो मैं ना आटा सान पाती थी ना सब्जी, मतलब अपनी कोई दिनचर्या हाँ, हाँ ये अपने हाथ से कोई मूवमेंट नहीं कर पाती थी, बहुत प्रॉब्लम होती थी, मुझे पेन किलर खाना पड़ता था। तो भगवान की कृपा से अभी मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मैंने लगवा लिया है बर्तन मांजने वाली, झाड़ू पोछा करने वाली, तो वो बर्तन मांजती ही दोनों मीटिंग और बाकी रूम में मैं झाड़ू पोछा करती हूँ। हमारे सास ससुर जिसमें रहते हैं उसमें मैंने लगवा दिया है, क्योंकि वो लोग देर तक सोते हैं और काफ़ी दवाई वगैरह वैसे सामान सब रखे रहते हैं, तो उस वो उस रूम का अपना करती है सफाई, और बाकी अपने रूम का, किचन का, बरामदे का, ये सब मैं ही करती हूँ। तो मैं टारगेट रखी थी कि मैं अपना सिक्सटी फाइव वेट ले करके आऊँगी, लेकिन नहीं, अनसक्सेस हो जाती हूँ, मैं बिल्कुल असफल हो जाती हूँ, नहीं हो पाता है। कभी-कभी भूख बर्दाश्त नहीं होती है, कभी कोई फेस्टिवल पड़ गया, कभी कोई पड़ गया तो नहीं हो पाता है। लेकिन अब मैं ये सोच रही हूँ कि मैं आप लोगों से शेयर करूँगी अपनी वेट लॉस जर्नी, एक एक वीडियो रोज़ का रोज़ आप लोगों से शेयर करूँगी। तो प्लीज़ अपना सपोर्ट बनाए रखना, क्योंकि किसी की देख रेख में करेंगे तो कोई चीटिंग नहीं होगी। और मैं कैसे अपना वेट लॉस जर्नी मैं पंद्रह दिन का टारगेट रखूँगी। पंद्रह दिन के टारगेट में सिक्सटी फाइव मेरा आ जाएगा। तो बहुत अच्छी बात है, कोशिश मैं पूरी करूँगी, कोई प्रॉमिस नहीं कर रही हूँ, लेकिन हाँ कोशिश करूँगी। और ये मैं एक एक पर डे आप लोगों के से शेयर करूँगी अपनी जर्नी वेट लॉस की। तो इसलिए मैं आज आप लोगों से शेयर कर रही हूँ, मेरी वीडियो जो है कल से शुरू हो जाएगी। तो मैं आपको ज़रूर आप लोगों से अपनी मतलब डे बाय डे आप लोगों से शुरू करूँगी। पंद्रह दिन का मैंने टारगेट रखा है सिक्सटी फाइव लाने का। तो अभी मेरा वेट कोई ज़्यादा नहीं है आ, कि बहुत ज़्यादा है तो मुझे बहुत टाइम लगना है, जी नहीं, क्योंकि मैं अभी कर ही रही थी आ, कम से कम दो ढाई किलोमीटर ढाई किलोमीटर मैं टहल रही थी, आके योगा कर रही थी, बाबा रामदेव का आस्था चैनल लगा लेती थी। सुबह मॉर्निंग में मैं योगा भी करती थी। और जैसा कि मेरा ये डेली के रूटीन में मेरा मेथी पानी है ही है, पंद्रह दिन मैं मेथी पानी पीती हूँ, पंद्रह दिन मैं अजवाइन का पा, पानी पीती हूँ सुबह मॉर्निंग में खाली पेट। उसके बाद आधे घंटे में कुछ नहीं खाती हूँ। उसके बाद फिर चाय तो देखिए कहते नहीं कि चाय मेरी आ, मतलब लाइफ ही समझ लो, मेरा इमो इमोशन उससे जुड़ा हुआ है। मतलब मुझे चाय चाहिए ही चाहिए मॉर्निंग में, और मेरी दो हो जाती है, मैं आपसे झूठ नहीं बोलूँगी। एक पहले पी लेती हूँ, उसके बाद जब नहाती हूँ तब एक गरम गरम चाय पीती हूँ और शाम को भी पीती हूँ। तो दो बार मेरी चाय हो जाती है। चाय को मैं स्किप नहीं करती हूँ, चाहे कुछ भी हो जाए, चाय को मैं बिल्कुल स्किप नहीं कर सकती। अपने वेट लॉस जर्नी में भी, भी चाय को स्किप नहीं करूँगी। तो चलिए कल से शुरू करते हैं, क्या क्या करूँगी तो मेरी वीडियो में आप डे बाय डे बने रहना और सपोर्ट करना मेरा, ताकि मैं आपकी देख रेख में आप मेरे गाइड रहो। आपकी देख रेख में मैं पंद्रह दिन की जर्नी करूँगी। तो जो हमारे से इंस्पायर होंगी, अगर मेरा वेट लूज़ होता है पंद्रह दिन में तो कैसे मैं क्या करती हूँ वो ज़रूर आप लोग भी फॉलो करना, जो अपना वेट लॉस। और मैं कोई महंगी चीज़ नहीं खाऊंगी ना कुछ भी, बिल्कुल घर के खाने जैसे बनते हैं उसी तरी उसी को खा करके ही मैं पंद्रह दिन का टारगेट अपना वेट लूज़ करूँगी। तो चलिए ठीक है, कल शुरू करते हैं डे बाय डे। आप मेरी वीडियो को ज़रूर देखना, फॉलो करना, और अच्छी लगेगी तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना, कमेंट ज़रूर करना। कमेंट करेंगे तभी मुझे समझ में आएगा कि कौन-कौन भाई बहन मेरे को डे बाय डे मेरा ये वीडियो देख रहे हैं। ठीक है, तो कल मैं शेयर करूँगी कि मैं कल पहले दिन क्या-क्या शुरू करूँगी, क्या खाऊँगी, क्या नहीं खाऊँगी, किसको किस चीज़ को स्किप करूँगी, कोई चीज़ क्या खाऊँगी और कैसे शाम को कैसे क्या खाना खाऊँगी। तो ज़रूर मेरे वीडियो में बने रहना, ठीक है। और देखिए बारिश हो रही है बहुत ज़्यादा, आ, मतलब मौसम ना बिल्कुल ख़राब हो चुका है और आज काफ़ी दिन हो गया सूर्य भगवान निकले ही नहीं है, धूप बिल्कुल हुई ही नहीं है। बस खाना पीना खाओ और बिस्तर में घुस जाओ। आदमी कितना लेटेगा बैठेगा, ऊब जाता है बिल्कुल। तो चलिए ठीक है, रखते हैं। आप सभी लोगों को शुभ रात्रि, गुड नाइट, और फिर कल मिलते हैं आपसे बिल्कुल नए उसमें, ठीक है। डे बाय डे पंद्रह दिन का हमने टारगेट रखा है। आप ज़रूर सपोर्ट करिएगा मेरा, मेरी वीडियो देखेंगे, कमेंट करेंगे ना तो मुझे उत्साह बढ़ेगा, तो मैं डे बाय डे करूँगी, ठीक है। और, और मैं आपसे बता दूँ, मेरा वेट कल मैं आपको बिल्कुल चेक करके भी दिखा दूँगी। मेरा इस समय वेट सिक्सटी नाइन है, ठीक है। खाना खाने रहती हूँ तो सेवेंटी रहता है, नहीं सिक्सटी नाइन है। तो मुझे ज़्यादा अपना वेट कम नहीं करना, सिक्सटी फाइव लाना है। पंद्रह दिन के अंदर सिक्सटी फाइव लाना है। कोशिश बिल्कुल करूँगी, चीटिंग कोई नहीं करूँगी। तो कल आप मेरे साथ बने रहना, कमेंट करना तो मुझे अच्छा लगेगा, मेरे मेरे लिए उत्साह बढ़ेगा, तो मैं डे बाय डे कर सकूँगी, ठीक है। चलिए ठीक है, रखते हैं, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। तब तक के लिए बाय बाय, गुड नाइट, शुभ रात्रि।